हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? चलो एक अगला सवाल है, ये थोड़ा सा अच्छा सवाल है, ठीक है। पिछला सवाल आपने देखा होगा एक इस प्लेलिस्ट में, इससे पहले वाला सवाल, तो उसमें कोई एक नंबर को दोनों से डिवाइड करना था, वो थोड़ा आसान था। यहां पर क्या लिखा हुआ है, a number of natural number under 500 that is divisible by 3 और बाई 13, या तो 3 से divisible हो या 13 से divisible हो, दोनों से divisible नहीं बोला है, ठीक है क्या? तो आप लोग एक बात को याद रखना एकदम अच्छे से कि ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अगर मैं आपको बोलूं तो इसमें आप 1 2 3 4 तारे, चांद और तारे लगा सकते हैं, ठीक है। चंदा मामा भी एक आध बैठा सकते हैं। This is a very good question, तो ध्यान से देखना, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इजी है, बस एक बार समझने की देरी है। जहां आपको चमक गया उसके बाद तो आप एकदम मस्त कर डालेंगे। ओके चलो, तो AISSEE class 6 के लिए मैथ्स की डाउट क्लियरिंग सीरीज आपकी चल रही है, जिसमें आप लोग हमें भेज रहे हैं अपने डाउट्स WhatsApp ग्रुप ज्वाइन करके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, और उसमें से इंपॉर्टेंट अच्छे क्वेश्चंस का हम वीडियो आपके लिए यहाँ पर बना करके लेकर के आ रहे हैं। ये पूरी सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है वो सब AISSEE के स्टूडेंट के लिए जो अभी एग्जाम देने वाले हैं। यस, तो एग्जाम से पहले उस प्लेलिस्ट के हर एक एक वीडियोस को जरूर चेक करें, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई भी नंबर किसी नंबर से divisible है या नहीं, हिंदी में जैसे लिखा है 500 तक की वे कुल संख्याएं जो 3 या 13 दोनों में से किसी से विभक्त क्या है, हाँ विभक्त हो सके हैं, ठीक है। तो आपको क्या बताना है, 500 से नीचे के वो सारे नंबर जो या तो 3 या तो 13 से divisible हो रहे हो। बात समझ में आई? चलो तो कैसे करेंगे? वैसे ही सर आपने क्या बताया था कि कोई भी नंबर 3 से divisible है कि नहीं, मतलब कितने नंबर 3 से divisible है वो निकालना, वो निकाल लेते हैं। कितने नंबर 13 से divisible है वो निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे निकाल लेंगे अपन कि कुछ कितने नंबर हैं जो 3 से divisible है, जो 3 से divisible है, और कितने नंबर हैं जो 13 से divisible है। अब याद रखो इन दोनों में कुछ ऐसे नंबर भी आए होंगे जो वहां पर भी आ रहा होगा यहां पर भी, तो वो तो दो बार काउंट हो गए, उनको एक ही बार काउंट करना था ना। मान लो क्या आ गया आपका 26, 26 यहां पर भी आएगा एक, 26 यहां पर भी आएगा, यस और नो। यहां पर जैसे और भी नंबर आएंगे 3 6 9 12 एंड सो ऑन करते करते 26 भी आएगा वहां पर, और यहाँ 13 और नेक्स्ट नंबर 26, तो 26 यहां पर भी आ गया वहां पर भी आ गया, दोनों में काउंट हो गए। मतलब ऐसे नंबर्स जो 13 से भी divisible हैं और 3 से भी, दोनों से जो नंबर divisible है वो दो दो बार काउंट हो गए। तो क्या माइनस करना पड़ेगा, उन नंबर को माइनस करना पड़ेगा जो 3 एंड 13 दोनों से divisible है। अगर ये बात चमक गई तो ये क्वेश्चन बहुत आसान होने वाला है। तो अपन क्या निकालेंगे, वो सारे नंबर जो 3 से divisible है, फिर वो सारे कितने नंबर ऑफ Natural नंबर्स हैं जो 13 से divisible हैं, और उसमें माइनस कर देंगे, इन दोनों को ऐड करके ये माइनस कर देंगे उतने सारे नंबर जो 3 और 13 दोनों से divisible है। बात समझ में आई? तो अपने पास ऐसे नंबर ऑफ नंबर्स आ जाएंगे, Natural नंबर्स आ जाएंगे जो या तो 3 से divisible है या तो 13 से।
चमक चमक रही है क्या बातें हैं, समझ में आ रहा है? चलो थोड़ा सा अच्छा है दिमाग लगाना, ठीक है, कैडेट्स लोगों के लिए है ये AISSEE की जो एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखना, बस यही बात समझने की है इसमें। तो सबसे पहले अपन निकालते हैं कि थ्री से कितने नंबर डिविजिबल है। तो देखो 500 डिवाइडेड बाई थ्री, थ्री वन जा थ्री, ट्वेंटी थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, ट्वेंटी थ्री सिक्स जा एटीन, तो वन सिक्सटी सिक्स यहां पर जो नंबर आएंगे वो कितने आएंगे, 166 नंबर आएंगे। 166 ऐसे नंबर हैं जो थ्री से डिविजिबल हैं, 500 से छोटे 166 ऐसे इतने सारे नंबर हैं, 166 नंबर ऐसे हैं जो थ्री से डिविजिबल हैं। अब अपन को देखना है ऐसे कितने नंबर हैं जो 13 से डिविजिबल है। चलो तो क्या करो, डिवाइड बाई 13, ये शॉर्ट ट्रिक है, याद रखना, 500 डिवाइडेड बाई 13, ठीक है क्या, 13 से डिवाइड किया। चलो भैया 13 थ्री सा कितना हो जाएगा, 13 थ्री सा 39 है ना, थ्री थ्री सा नाइन, थ्री वन सा थ्री, थर्टी नाइन, फोर्टी, फोर्टी इलेवन बच गया और एक जीरो आ गया, ठीक है। अब देखो thirteen into thirteen into eight करके देखेंगे, एट थ्री सा ट्वेंटी फोर का four carry two, eight one eight nine ten one zero four, हाँ तो थर्टीन एट जा, थर्टीन एट जा नाइन टाइम्स करेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन का seven carry two, nine ten eleven, nine one जा नाइन टेन इलेवन, एक सौ सत्रह नहीं ज्यादा हो जा रहा है, एक सौ सत्रह, तो एट टाइम्स थर्टीन एट जा, थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, तो रिमाइंडर आ जाएगा जो भी आना है, ठीक है। तो मतलब 38 ऐसे नंबर्स हैं, 500 से छोटे 38 नंबर्स होंगे जो किससे डिवाइड होंगे, 13 से। अब 166 प्लस 38 करोगे तो ये सही आंसर नहीं होगा, क्यों? क्योंकि इसमें कुछ ऐसे नंबर्स भी होंगे जो 3 में भी और 13 में भी आ रहे हैं, यहां पर भी काउंट हो गए, यहां पर भी काउंट हो गए, तो उनको माइनस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या निकालना था, ये वाला क्वेश्चन मैंने बताया था आपको, है ना, कि जब भी कोई बोले कि दोनों नंबर से डिविजिबल हो तो क्या निकालना है इसका एलसीएम। तो 13 और 3, 13 प्राइम नंबर है तो 13 थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन, थ्री, सॉरी, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थर्टी नाइन प्राइम नंबर है। तो ये देखना है कि 500 में, 500 के अंदर अंदर ऐसे कितने नंबर हैं जो 39 से डिविजिबल हो रहा हो, यस, और वो नंबर को अपन माइनस कर देंगे। तो 39 से करने के लिए 39 वन जा 39, ठीक है, टेन वन इलेवन, इलेवन और 10, तो 39 कितने टाइम्स जाएगा, 2 टाइम्स ही तो जाएगा, नाइन टू जा एटीन एट, क्योंकि 3 टाइम्स में ज्यादा हो जाएगा, है ना, नाइन टू जा, नाइन टू जा eighteen eight, carry one, three two जा six and one seven, seventy eight, क्योंकि 3 टाइम्स कर दोगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन का सेवन कैरी टू, ठीक है, three three nine ten eleven one one seven ज्यादा हो जाएगा, ठीक है, तो 2 टाइम्स जाएगा, 12, तो मतलब 12 नंबर ऐसे हैं, 12 नंबर ऐसे आएँगे जो थ्री में भी आते हैं और थर्टीन में भी। बात समझ में आई? जो दोनों में आते हैं। तो अपन क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ आपको 500 से नीचे के नंबर्स बताने हैं जो या तो तीन से डिविजिबल हो या तो तेरह से। तो आप क्या करोगे, 166 प्लस 38 204 204 ऐसे नंबर हैं, याद रखना ये 204 ऐसे नंबर हैं जो थ्री से डिविजिबल होने में आ रहे हैं और 13 से, लेकिन इनमें अपन ने कुछ एक्स्ट्रा काउंट कर लिए हैं। जैसे ये 12 नंबर को दो दो बार काउंट किए हैं तो ये 12 अपन माइनस कर देंगे। तो 4 माइनस टू इज टू, ठीक है क्या, zero minus one is nine, one, one ninety two is the correct answer, two is the correct answer. तो टोटल 192 ऐसे नंबर होंगे 500 से छोटे जो या तो 3 से डिविजिबल हो रहे होंगे या 13 से। तो सबसे पहले अपन ने क्या किया, वो सारे नंबर्स निकाले जो 3 से डिविजिबल है, तो 166 ऐसे नंबर है जो 3 से डिविजिबल है। वो सारे नंबर निकाले जो 13 से डिविजिबल है, तो 38 ऐसे नंबर है जो 13 से डिविजिबल है। फिर निकाले ऐसे नंबर जो दोनों से डिविजिबल है, तो ऐसे सिर्फ मात्र 12 नंबर हैं 500 के नीचे जो 3 और 13 दोनों से डिविजिबल है। अब उन दोनों को ऐड किया, इसको माइनस क्यों, क्योंकि ये दो बार काउंट हो रखे थे। चमक गया क्या? थोड़ा अच्छा सवाल है, इसको एक बार दोबारा देख लेना अगर कुछ डाउट है तो, और मेरे को कमेंट सेक्शन में इसमें जरूर बताना कि चमका कि नहीं, ठीक है क्या कैडेट्स? चलो, तो जैसा कि आप सब में से मैक्सिमम लोगों को पता होगा, मैंने और shresth sir ने मिल करके आप लोगों के लिए AISSEE class 6 के लिए फुल प्रूफ्ड कोर्स बनाया है, Video Lectures बनाए हैं 50 आवर्स के, जिसमें 200 वीडियोस हैं और मोर देन 150 आपके लिए पीडीएफ्स हैं, क्लास नोट्स के, एक्सरसाइज के, सब कुछ जो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है AISSEE को क्वालिफाई करने के लिए। तो जिसके लिए बहुत सारे फ्री वीडियोस और डाटा स्टडी मटेरियल आपका ऐप में है, तो ये आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले, प्ले स्टोर में जाकर के edu mansion सर्च कर सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक कर सकते हैं। तो जो आपको ऐप मिलेगा उसमें आप जाओगे, अगर स्टोर सेक्शन में जाओगे, यहाँ पर बीच में स्टोर वाले में क्लिक करोगे तो पूरा आपको कोर्सेज मिलेंगे। इस कोर्स में से AISSEE में जाओगे तो पूरी डिटेल मिलेगी, जहां आप चेकआउट कर सकते हैं सारे फ्री वीडियोस और स्टडी मटेरियल, और अगर पसंद आए तो आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है क्या? चलो आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।